Hello guys, welcome back to my channel drama series. Episode two तक की कहानी आपको पिछले video में बता चुकी हूँ, जिसका लिंक आपको मेरे video सेक्शन में मिल जाएगा। पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि सीन और साइवान की शादी हो रही होती है कि तभी वहाँ पर साइवान के सारे एक्स बॉयफ्रेंड आ जाते हैं, क्योंकि सेंगनान ने उन्हें पर्सनली कॉल करके बुलवाया होता है साइवान की शादी को बर्बाद करने के लिए। आगे से इन साइवान से पूछता है, तुमने मुझसे झूठ बोला था कि तुम्हारे दो ही एक्स बॉयफ्रेंड थे, लेकिन यहाँ पर तो बहुत सारे हैं, तुमने मुझसे झूठ क्यों बोला? क्या तुम सच में मुझसे प्यार करती भी हो या नहीं? और तुमने कितने झूठ मुझसे बोले हैं, बताओ साइवान। तो साइवान ये सुनकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है और किसी भी बात का रिप्लाई नहीं करती। दूसरी तरफ सारे गेस्ट साइवान को ही गलत ठहराने लगते हैं और उसे ही बुरा भला कहने लगते हैं। तो साइवान की मॉम को ये सब सुना नहीं जाता और साइवान की मॉम सारे गेस्ट से लड़ने लगती है। तो साइवान को ये सब बिल्कुल अच्छा नहीं लगता और वो कहती है, प्लीज़ लड़ाई मत करो। तो कोई भी साइवान की बातें नहीं सुनता। तो साइवान कस के चिल्ला कर कहती है, लड़ाई करना बंद करो। तो सारे लोग चुप हो जाते हैं। तो सिन कहता है, साइवान मुझे बताओ, क्या ये सब सच है? ये सारे बॉयफ्रेंड तुम्हारे हैं? तो साइवान कहती है, हाँ ये सब सच है, ये सारे बॉयफ्रेंड मेरे ही हैं। मुझे इस समाज की एक बात समझ में नहीं आती, लड़के हजारों डेट कर सकते हैं पर लड़कियां हजारों डेट नहीं कर सकती। क्यों? लड़कियों के अंदर फीलिंग्स नहीं होती क्या? वो अपनी मर्जी का नहीं कर सकती जो वो चाहे? हर बार लड़कियों पर ही क्यों पाबंदी लगाई जाती है? ओ आंटी जी, आप कह रही हो कि मैंने गलत किया, क्या आपका कोई एक्स बॉयफ्रेंड नहीं था? क्या आपका प्यार एक बार में सफल हो गया? क्या आपका कोई एक्स बॉयफ्रेंड नहीं था? और अंकल जी आप बताओ, आप कौन से दूध के धुले हुए हो? क्या आपकी कोई एक्स गर्लफ्रेंड नहीं थी? यहाँ पर मौजूद सारे लोगों का पास्ट है और उन लोगों ने उस पास्ट में बहुत सारी गलतियाँ की होगी। अगर मैंने भी गलती कर दी तो इसमें क्या बड़ी बात हो गई? कोई गुनाह तो नहीं किया है जो आप लोग मुझे गुनहगार की तरह ट्रीट कर रहे हो कि मैंने कोई बड़ा गुनाह किया है। हाँ मैं मानती हूँ कि मेरे इतने सारे एक्स बॉयफ्रेंड हैं, तो क्या हुआ, मेरा रिश्ता एक के साथ नहीं चला। जब भी मैं नया बॉयफ्रेंड बनाती थी तो मैं सोचती थी कि यही मेरा लाइफ पार्टनर है, मैं इसी के साथ अपनी पूरी ज़िंदगी बिताऊंगी, लेकिन वो रिश्ता नहीं चल पाया तो मैं क्या करूं? जब भी मेरा ब्रेकअप होता था तो मैं अपने आप को समझाती थी कि मैं ये गलती दोबारा नहीं करूंगी, मैं उस इंसान से प्यार नहीं करूंगी जिसने मुझे इस तरह ट्रीट किया और मुझे धोखा दिया। तो मैं खुद को समझाती थी कि मैं ये गलती दोबारा नहीं करूंगी, लेकिन मुझे दोबारा प्यार हो जाता था, तो इसमें मेरी क्या गलती। लेकिन मैं फिर भी खुद को समझाती थी कि मैंने पिछले रिलेशन में जो किया वो मैं अपने आगे वाले रिलेशन में नहीं करूंगी। मैं बहुत कोशिश करती थी उस रिश्ते को निभाने की, पर वो रिश्ता नहीं निभता था। इसमें मेरी क्या गलती है? यहाँ पर मौजूद सारे लोगों से मैं पूछना चाहती हूँ, क्या आप लोगों की शादी ठीक उसी तरह चल रही है जैसे पहले चला करती थी? नहीं ना, सबकी शादी में प्रॉब्लम्स होती है और सबके रिश्ते में भी प्रॉब्लम होती है। इसका मतलब ये नहीं कि एक ही इंसान की गलती हो। तो सेंगनान को अपनी गलती पर बहुत ही अफसोस होता है कि उसने साइवान के साथ ऐसा क्यों किया। दूसरी तरफ सिन को भी बहुत बुरा लगता है कि उसने साइवान पर ट्रस्ट नहीं किया।
तो सिन साइवान को कहता है, चलो शादी करते हैं। तो साइवान कहती है, बिल्कुल नहीं, मैं तुमसे शादी नहीं करूंगी। जब तुमने मुझे प्रपोज किया था तब तुमने कहा था कि जिस दिन तुमने मुझे देखा था उस दिन तुम्हारा दिल बहुत जोरों से धड़का था और उसी दिन तुमने डिसाइड कर लिया था कि तुम इसी लड़के से शादी करोगे जिसे देखकर तुम्हारा दिल धड़कता है, और तुमने प्रॉमिस किया था कि तुम हमेशा मेरा साथ दोगे, मुझ पर भरोसा करोगे, लेकिन तुमने कुछ भी नहीं किया। तुम्हें जैसे पता चला कि मेरे ढेर सारे एक्स बॉयफ्रेंड हैं तो तुम्हारा भरोसा मुझ पर से उठ गया। अगर क्या होता ये बात तुम्हें शादी के बाद पता चलती तब तो तुम मुझे डाइवोर्स ही दे देते, इसलिए मैं ये शादी तोड़ रही हूँ। और ये कहकर साइवान वहाँ से चली जाती है। तो साइवान के माँ पापा भी और सेंगनान भी साइवान के पीछे जाते हैं। इधर हाओमेंग भी वेडिंग हॉल की तरफ आ रहा होता है कि तभी वो साइवान से टकरा जाता है। तो साइवान हाओमेंग को देखकर रुक जाती है और वो सोचती है कि सेंगनान ने उसकी खुशियों को डसा है, इसलिए अब वो उसे नहीं छोड़ेगी। और साइवान सेंगनान के सामने हाओमेंग को किस कर लेती है। तो बेचारा हाओमेंग ये सब देखकर तो हक्का बक्का ही रह जाता है। आगे साइवान सबको कहती है, मैंने ये शादी तोड़ी है ना कि सिन ने, और मैंने ये शादी इस आदमी की वजह से तोड़ी है। और साइवान हाओमेंग को घसीटते हुए वहां से लेकर चली जाती है और सेंगनान ये सब देखकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है। आगे साइवान हाओमेंग को जबरदस्ती कार में बैठाती है तो हाओमेंग वहां से जाने की कोशिश करने लगता है। तो साइवान कहती है, अगर तुम इस कार से उतरे तो मैं तुम पर मर्डर का चार्ज लगा दूंगी। तो हाओमेंग कहता है, ये तुम क्या बक रही हो, इसमें मेरी क्या गलती है, मैंने तुम्हारे साथ क्या किया है। तो साइवान कहती है, मैंने अगर तुम इस गाड़ी से उतरे तो मैं जाकर सुसाइड कर लूंगी और सुसाइड नोट पर ये लिखूंगी कि मैंने तुम्हारी वजह से मैंने सुसाइड की है, और तुम्हें पता भी है कि वो पुलिस वाला कितना खतरनाक है, उसने दो बार तुम्हें मेरे साथ देख लिया है, वो भी मुझे हैरास करते हुए, तो समझ जाओ कि वो पुलिस वाला तुम्हें पक्का सलाखों के पीछे डालकर ही रहेगा। तो बेचारे हाओमेंग की तो ये सुनकर तोते ही उड़ जाते हैं और बेचारा स्माइल करके कहता है, मैडम कहाँ जाना है। आगे वो लोग बीच पर जाते हैं और साइवान पहाड़ के ऊपर खड़ी रहती है। तो हाओमेंग को डर लगता है कि कहीं ये छलांग ना मार दे। तो हाओमेंग स्माइल करके पूछता है, मिस मुझे नहीं पता कि तुम्हारे साथ क्या हुआ और तुम अपनी शादी छोड़कर वहाँ से भाग क्यों आई, लेकिन इन सब में मेरी क्या गलती है, तुम मुझे इन सब के बीच में क्यों घसीट रही हो। तो साइवान कहती है, मैंने तुमसे कहा था ना कि सेंगनान को ये बात कह देना कि वो मेरी खुशियों के साथ ना खेले, अगर उसने ऐसा किया तो मैं उसे नहीं छोड़ूंगी। सेंगनान ने मेरी खुशियों पर ग्रहण लगाया और उसने मेरी शादी भी बर्बाद की है और तुम सेंगनान के बॉयफ्रेंड हो, इन सब का हर्जाना अब तुम्हें ही भुगतना होगा। और अब मैं सेंगनान को बताऊंगी कि दूसरों की खुशियों को बर्बाद करके कैसा लगता है। कि तभी हाओमेंग को सेंगनान का कॉल आता है। तो साइवान सेंगनान का कॉल उठाती है और कहती है, तुमने मेरी लाइफ बर्बाद कर दी है, मैं तुम्हें कभी भी माफ नहीं करूंगी। और ये कहकर साइवान मेंग का फोन पानी में फेंक देती है।
हाँ।
तो हाओमेंग को साईवान पर बहुत गुस्सा आता है और वो कहता है, तुम्हें क्या लगता है तुम ये शादी करके खुश रहती? बिल्कुल भी नहीं। अगर तुम्हारे पति को शादी के बाद इसके बारे में पता चलता तब भी वो ऐसा ही करता। तुम खुद अपने दिल से पूछो, क्या तुम इस शादी से खुश थी? बिल्कुल भी नहीं। तुम ये शादी बस अपनी कमियों को छुपाने के लिए कर रही थी। तुम्हें उस इंसान से कोई प्यार व्यार नहीं था जो तुम उसके लिए इतना मातम बना रही हो। अगर मैं तुम्हारी जगह होता तो इस बात की खुशियां मनाता कि मेरा रिश्ता टूट गया, क्योंकि इस शादी से तुम्हारा भी कोई भला नहीं हो रहा था। तुम जबरदस्ती ये शादी कर रही थी, समझी? तो साईवान ये सुनकर रोने लगती है और फूट फूट कर रोती है। आगे हाओमिंग साईवान के लिए कुछ सामान लाता है और कहता है, इसमें टिश्यू पेपर है और तुम्हारे मेकअप का भी सामान है। जब तुम्हारा रोना खत्म हो जाए तब इस मेकअप को अपने मुंह पर पोत लेना, क्योंकि इस तरह तुम बहुत ही डरावनी लग रही हो। मुझे पता है कि सेंगनान ने तुम्हारे साथ जो भी किया बहुत गलत किया, लेकिन अब रोकर भी क्या फायदा, कुछ भी ठीक होने वाला नहीं है। और ये कहकर हाओमिंग वहाँ से जाने लगता है। तो साईवान हाओमिंग का पैर पकड़ लेती है और क्यूट सा फेस बनाकर कहती है, क्या तुम मेरे साथ ड्रिंक करना चाहोगे? आगे वो दोनों ड्रिंक करने के लिए जा रहे होते हैं तो हाओमिंग साईवान को पीछे से देखता है और अपनी पास्ट की बातें याद करता है। जब हाओमिंग ने साईवान को पहली बार देखा था, जब साईवान स्कूल में पढ़ती थी, तो हाओमिंग ने साईवान का पीछा भी किया था और उसके पीछे पीछे उसके स्कूल तक भी गया था और हाओमिंग को साईवान से पहली नजर में ही प्यार हो गया था। लेकिन उसके आगे क्या हुआ वो अभी सस्पेंस है। वेल अगली सुबह वो दोनों एक ही बेड पर बहुत ही अजीब तरह से पाए जाते हैं। आगे जब उन दोनों को होश आता है और वो दोनों अपने आप को ऐसी हालत में पाते हैं तो वो दोनों ये देखकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाते हैं। लेकिन फिर भी वो दोनों अपने आप को संभाल कर अपने कपड़े चेंज करने के लिए चले जाते हैं। आगे हाओमिंग ये सोच सोच कर पगला रहा होता है कि उसने और साईवान ने एक रात साथ बिताई है। तो हाओमिंग कहता है, चाहे कुछ भी हो जाए मुझे इस मैटर को सेटल करना होगा, मैं नहीं चाहता कि मुझे इन सब की वजह से आगे कोई प्रॉब्लम झेलनी पड़े। तो हाओमिंग अच्छे से रेडी होकर ब्रेकफास्ट पर साईवान का वेट करता है कि तभी उधर से साईवान आती है। तो हाओमिंग स्माइल करके साईवान को कहता है, आओ ब्रेकफास्ट कर ले, उसके बाद तुम अपने कपड़े चेंज कर लेना। मैंने स्टाफ से कहलवाकर तुम्हारे लिए एक नया कपड़ा मंगवाया है, क्योंकि तुम शादी का जोड़ा पहनकर अपने घर तो नहीं जा सकती। तो साईवान कहती है ठीक है, और हाओमिंग के पास जाकर बैठ जाती है। तो हाओमिंग कहता है, कल रात जो भी हुआ हमें उस बारे में बात करनी चाहिए। तो साईवान कहती है, कल रात जो भी हुआ उसमें सारी गलती मेरी थी, मुझे तुम्हें ड्रिंक के लिए नहीं पूछना चाहिए था। अगर हम दोनों साथ में ड्रिंक नहीं करते तो ये सब नहीं होता, और इन सब में मेरी भी गलती नहीं है, ये सब सेंगनान की वजह से हुआ है। अगर वो मेरी शादी बर्बाद नहीं करती तो अभी मैं अपने हस्बैंड के साथ बैठकर ब्रेकफास्ट कर रही होती और उसके साथ हनीमून की प्लानिंग कर रही होती। लेकिन तुम ये सब छोड़ो, इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है, इसलिए मैं तुम्हें ब्लेम नहीं करूंगी। और साईवान इतना क्यूट सा फेस बनाती है कि हाओमिंग उसकी बातों में आ जाता है। वेल साईवान को देखकर लगता है कि उसके दिमाग में कोई ना कोई खिचड़ी जरूर पक रही है सेंगनान से बदला लेने की। आगे साईवान हाओमिंग को कहती है, चलो पुलिस स्टेशन चले, हमारे साथ जो भी हुआ इसका फैसला पुलिस ही करेगी। तो हाओमिंग जैसे पुलिस का नाम सुनता है तो बेचारे की हवा टाइट हो जाती है। आगे साईवान पुलिस स्टेशन जाने लगती है तो हाओमिंग कहता है, हमें इस मामले को आपस में ही सुलझा लेना चाहिए, पुलिस को बीच में नहीं लाना चाहिए, चलो हम आपस में ही बात करके इसे सलटा लेते हैं। तो साइवान कहती है, तुम्हें क्या लगा मैं तुम्हें कल रात के लिए पुलिस स्टेशन ले जा रही हूँ? बिल्कुल नहीं, मैं तो इसलिए वहाँ पर जा रही हूँ ताकि मैं अपना केस वापस ले सकूँ। मुझे माफ कर दो, मैंने तुम पर झूठा इल्जाम लगाया था। तो हाओ मिंग ये सुनकर तो पूरी तरह शॉक्ड हो जाता है, लेकिन खुश भी होता है और कहता है, तुम्हें पुलिस स्टेशन जाने की कोई जरूरत नहीं है, हम ये मामला कोर्ट में भी सुलझा सकते हैं, लेकिन आज संडे है और आज कोर्ट बंद रहेगा, इसलिए हम लोग कल जाकर इस मामले को सुलझा लेंगे, ठीक है? तो साइवान कहती है, जैसा तुम कहो, वैसे मैंने तुम्हारे ऊपर अपना सारा कर्जा उतार दिया है सिवाय एक चीज के। आगे साइवान हाओ मेंग को एक नया फोन खरीद के देती है और कहती है, कल के लिए मुझे माफ कर देना, कल मैं गुस्से में थी इसलिए मैंने तुम्हारा फोन पानी में फेंक दिया। और साइवान हाओ मेंग को अपनी चुपड़ी चुपड़ी बातों में फंसाने की कोशिश करती है, तो बेचारा हाओ मेंग भी साइवान की बातों में फंस जाता है। तो हाओ मेंग साइवान को अपना कार्ड देता है और कहता है, फ्यूचर में तुम कभी भी शादी करो तो मुझसे कंसल्ट जरूर करना, मैं तुम्हारी शादी की सारी एग्रीमेंट बनाऊंगा ताकि तुम्हें फ्यूचर में कोई प्रॉब्लम ना हो और ये सब तुम्हारे लिए मैं बिल्कुल फ्री करूंगा। तो साइवान का ये सुनकर तो मुंह ही उतर जाता है और बेचारे का प्लान फेल हो जाता है और बेचारी सड़ा हुआ फेस लेकर वहाँ से चली जाती है और उसे भी साइवान के लिए बुरा लगता है कि उसके साथ इतना कुछ हुआ। आगे हाओ मिंग ऑफिस आता है तो वो देखता है कि सेंगनान उसका ऑफिस में इंतजार कर रही है। तो सेंगनान जैसे ही हाओ मिंग को देखती है तो वो पूछती है कि तुम कल रात से कहाँ पर थे और तुम्हारा फोन क्यों ऑफ था, कहीं साइवान ने तुम्हारे साथ कुछ किया तो नहीं, मुझे बताओ आखिरकार उसने तुम्हारे साथ क्या किया। तो हाओ मिंग सेंगनान की एक भी बातों का जवाब नहीं देता और कहता है, साइवान ने मेरे साथ कुछ भी नहीं किया, हम दोनों शाम के बाद अलग अलग रास्ते चले गए थे, मुझे नहीं पता साइवान कहाँ पर है। तो सेंगनान को पता चल जाता है कि हाओ मिंग उससे झूठ बोल रहा है और पक्का उन दोनों के बीच कुछ ना कुछ जरूर हुआ है। तो सेंगनान हाओ मिंग को कहती है, भाई अगर तुम नहीं बताना चाहते हो तो इसमें कोई बात नहीं, लेकिन मुझसे झूठ भी तो मत बोलो। मैं तुम्हें एक बात क्लियरली बता दूं, साइवान बहुत ही चालाक है, वो मुझे नुकसान पहुंचाने के लिए तुम्हारा इस्तेमाल जरूर करेगी, इसलिए उससे बचकर रहना। तो हाओ मिंग कहता है, जैसा तुम सोच रही हो ऐसा कुछ भी नहीं है, वो ऐसा कुछ भी नहीं करेगी, लेकिन अगर वो चाहे तो वो तुम पर केस जरूर कर सकती है क्योंकि तुमने उसकी शादी बर्बाद की है। और हाओ मिंग सेंगनान को लॉयरी लैंग्वेज में इतना डराता है कि बेचारी के तो तोते ही उड़ जाते हैं। तो सेंगनान कहती है, मैं जानती हूँ कि इस बार बहुत ज्यादा ही हो गया, मैं ऐसा नहीं चाहती थी, मैं तो बस उसे सबक सिखाना चाहती थी, लेकिन सब कुछ गड़बड़ हो गया। तो हाओ मिंग कहता है, इस बार तुमने बहुत ज्यादा ही गड़बड़ कर दी। तो सेंगनान कहती है, हाँ मुझे पता है, लेकिन मैं तुम्हें वार्न करती हूँ कि साइवान से दूर रहना, क्योंकि वो ऐसी मछली है जो तुम्हें जिंदा निगल जाएगी, इसलिए मैं तुम्हें बता रही हूँ कि उससे दूर रहना, बाद में मुझे ये मत कहना कि मैंने तुम्हें वार्न नहीं किया था साइवान को लेकर। और ये कहकर सेंगनान वहाँ से चली जाती है। तो हाओ मिंग भी सेंगनान की बातों को सोचने लगता है कि तभी उसे साइवान का मैसेज आता है, जिस होटल में हम दोनों रुके थे उस होटल का हम दोनों बिल आधा आधा पे करेंगे, इसलिए अगली बार जब हम लोग मिलेंगे तो मैं तुम्हें होटल का बिल पे कर दूंगी। तो हाओमेंग कहता है इसकी कोई जरूरत नहीं है। वेल यहाँ साइवान हाओमेंग से बात करने के अलग अलग तरीके ढूंढती है। तो हाओमेंग को भी ये सब अच्छा लगने लगता है, लेकिन उसे कुछ समझ में नहीं आता आखिरकार उसके साथ ये सब क्या हो रहा है और वो सोचने लगता है कि अब वो आगे क्या करे। क्या सच में साइवान चुड़ैल है जैसा सेंगनान ने बताया, या साइवान सच में बहुत अच्छी है? तो बेचारा इसी को सोच सोच कर पगला रहा होता है। आगे साइवान घर जा रही होती है और वो सोच रही होती है कि वो अपनी मम्मी को क्या कहेगी कि वो शादी से क्यों भाग आई, कि तभी वो देखती है कि सिन उसके घर आया हुआ है और सिन उन लोगों से माफी मांगने की कोशिश कर रहा है, पर साइवान के पेरेंट्स सिन को धक्के मारकर घर से निकाल देते हैं। तो साइवान ये सब चुपके से देख रही होती है कि तभी साइवान की मॉम साइवान के पास जाती है। तो साइवान को लगता है कि उसकी माँ उसे डांटेगी, पर साइवान की माँ उसे नहीं डांटती बल्कि उसे गले लगा लेती है और कहती है सब कुछ ठीक हो जाएगा और तुम लोगों की बातों पर ध्यान मत दो और ना ही उनकी फिक्र करो, क्योंकि तुमने कुछ भी गलत नहीं किया, इसलिए डरो मत और तुम्हारी माँ पूरी दुनिया से तुम्हारी रक्षा करेगी, समझी? तो साइवान ये सुनकर रोने लगती है। आगे हाओमेंग उस रात की पूरी बात को याद करने की कोशिश करता है कि आखिरकार उस दिन हुआ क्या था। तो हाओमेंग कहता है सबसे पहले मैं बीच पर गया था जहाँ पर साइवान खूब रो रही थी और मैं उसे संभाल रहा था। आगे जब मैं वहाँ से जा रहा था तो साइवान ने कहा कि उसे ड्रिंक करना है, तो इसलिए मैं उसे कंपनी देने के लिए उसके साथ बाहर गया था और वहाँ पर जाकर हम दोनों ने जमकर ड्रिंक किया था। उसके बाद साइवान नशे की हालत में मुझे अपने दिल की बात बताने लगी और उसके आगे क्या हुआ मुझे कुछ याद क्यों नहीं आ रहा। आगे हाओमेंग अपने दिमाग पर और जोर डालता है तो उसे याद आता है कि वो लोग पुल के पास गए थे और वहाँ पर उन दोनों ने काफी मस्ती की थी और उसके बाद उन लोगों के कपड़े भींग गए थे तो वो लोग होटल गए थे और होटल में जाकर हाओमेंग ने साइवान को किस करने की कोशिश की थी। तो हाओमेंग को जैसे ये सब याद आता है तो वो पूरी तरह पगला जाता है और वो सोचता है कि इसके आगे क्या हुआ था, क्योंकि इसके आगे हाओमेंग को कुछ भी याद नहीं आता। आगे हाओमेंग अपने डॉक्टर दोस्त सुई के पास जाता है तो सुई हाओमेंग को एक पेशेंट की तरह ट्रीट करने लगता है। तो हाओमेंग कहता है मैं यहाँ पर अपना ट्रीटमेंट करवाने नहीं आया जो तुम मुझे पेशेंट की तरह ट्रीट कर रहे हो। तो सुई कहता है क्या तुम यहाँ पर बिजनेस के लिए आए हो? क्या तुमने मेरा ऑफर मान लिया? तुम्हें पता है ना मेरा ऑफर कितना अच्छा था, तुम कितने लोगों का डाइवोर्स करवाते हो और वो सारे बंदे डाइवोर्स की वजह से डिप्रेशन में चले जाते हैं। मैंने तुमसे बस इतना ही कहा ना, तुम उन सारे डाइवोर्सी पर्सन को मेरे पास भेजो ताकि मेरा इनकम हो सके और जब मेरा इनकम होगा तो तुम्हारा भी इनकम होगा ना। तो हाओमेंग कहता है क्या तुम भूल गए कि मैंने तुम्हें क्या कहा था कि मुझे ये ऑफर मंजूर नहीं है, समझे? तो सुई का ये सुनकर मूड ऑफ हो जाता है। तो हाओमेंग कहता है तुम तो डॉक्टर हो ना, तुम्हें तो हाइप्नोसिस करना आता होगा ना, क्या हाइप्नोसिस करने से क्या किसी को अपनी पिछली बातें याद आ जाती है? तो सुई कहता है मैंने कभी किसी पर हाइप्नोसिस नहीं किया है इसलिए मुझे नहीं पता, लेकिन थ्योरी के अनुसार से अगर किसी पर हिप्नोसिस किया जाता है तो उसे अपनी पिछली बातें याद आती है। तो हाँ मिंग ये सुनकर खुश हो जाता है और कहता है, क्या तुम मेरे ऊपर हिप्नोसिस करोगे? क्योंकि पिछले दो दिन मेरे साथ क्या हुआ है मुझे वो याद करना है। तो सोई कहता है, मैंने पहले कभी ये नहीं किया है, लेकिन फिर भी मैं तुम पर ट्राई करता हूँ। और सोई हाओ मेंग पर हिप्नोसिस ट्राई करने लगता है। तो जैसे ही हाओ मेंग सोने वाला होता है कि तभी वो उठ जाता है और कहता है, हिप्नोसिस करने के बाद मेरे साथ कुछ गलत करने की सोचना मत, वरना अगर मुझे कुछ पता चला तो मैं तुम दोनों को छोड़ूंगा नहीं, समझे? तो सोई कहता है, तुम्हें क्यों लगता है कि हम लोग तुम्हारे साथ कुछ गलत करेंगे? कुछ भी गलत नहीं करेंगे, चुपचाप लेट जाओ और मुझे हिप्नोसिस करने दो। तो सोई फिर से हिप्नोसिस करने लगता है। तो हाओ मिंग फिर से उठ जाता है और कहता है, जिन यहाँ पर जो भी होगा तुम वो सब रिकॉर्ड करोगे, क्योंकि मुझे देखना है कि आखिरकार मैंने क्या क्या किया था, समझे? तो जिन कहता है, ठीक है बॉस। आगे सुई फाइनली हाओ मिंग को हिप्नोसिस कर देता है। तो बेचारा हाओ मिंग गहरी नींद में चला जाता है। आगे जब हाओ मिंग की नींद खुलती है तो वो अपने आप को होटल रूम में पाता है। तो हाओ मिंग उस होटल रूम का दरवाजा खोलता है ताकि वो ये जान पाए कि आखिरकार उसने उस रात को क्या क्या किया था। आगे हाओ मेंग की नींद खुल जाती है तो हाओ मेंग अपने आप को अजीब हालत में पाता है। इधर जिन और सुई आपस में बात करते हैं और कहते हैं, मुझे नहीं पता था कि हाओ मेंग ऐसी भी हरकत कर सकता है। मैंने तो हमेशा हाओ मेंग को एक अच्छा इंसान समझा था, लेकिन वो इस हद तक जा सकता है मैंने नहीं सोचा था। तो हाओ मेंग ये सब सुन लेता है और कहता है, मैंने क्या किया मुझे बताओ। तो सुई कहता है, तुम खुद ही देख लो कि तुमने क्या किया। तो जिन कहता है, बॉस आप प्लीज ये video मत देखिए, आप इसे बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे और जो कुछ भी आपने किया है आपको इसकी जिम्मेदारी लेनी होगी। तो हाओ मेंग जैसे ये सब सुनता है तो बेचारे का प्राण ही सूख जाता है और वो कहता है, कोई बात नहीं, मैं इस video को देख कर रहूंगा। और हाओ मेंग उस video को चला देता है। तो हाओ मेंग देखता है कि वो अपने साथी कुछ अजीब हरकतें कर रहा है। एक तरफ बोल रहा है कि प्लीज मेरे कपड़े मत उतारो और दूसरी तरफ वही कपड़े उतारने लगता है। और जब वो कपड़े उतारने से मना करता है तो वो उसे खूब मारता है। तो हाओ मेंग को ये सब समझ में नहीं आता आखिरकार ये सब क्या चल रहा है कि तभी हाओ मेंग को याद आता है कि ये सारा सीन तो उस रात का है जिस रात उसने और साइवान ने एक साथ एक रात बिताई थी। कहीं सच में उसने साइवान के साथ जबरदस्ती तो नहीं की? तो हाओ मेंग ये सोच सोच कर ही पगला जाता है कि उसने साइवान के साथ जबरदस्ती की है और बेचारी की इसमें कोई गलती नहीं थी। इधर साइवान सिन की पुरानी चीजों को देखती है और उसे डिब्बे में रखती है और उसे देखकर इमोशनल हो जाती है। तो ये सब साइवान के मॉम और डैड भी देख लेते हैं। तो वो लोग अपनी बेटी की ऐसी हालत पर सैड रहते हैं, पर वो अपनी बेटी को समझा भी नहीं सकते कि वो इस दुख से बाहर निकले। आगे साइवान की मॉम हिम्मत करके साइवान के पास जाती है और कहती है, मुझे पता है कि तुम्हारा दुख बहुत बड़ा है, लेकिन तुम्हें इन सबसे बाहर निकलना होगा। तो साइवान कहती है, माँ आप टेंशन मत लीजिए, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। तो साइवान की मॉम कहती है, तुमसे कोई मिलने आया है, मैं यही बताने के लिए तुम्हें यहाँ पर आई थी। तो साइवान जैसे ही बाहर जाकर देखती है तो वो देखती है कि सेंगनान उससे मिलने आई हुई है। तो साइवान सेंगनान को कहती है, तुम यहाँ पर क्यों आई हो, मेरा मजाक उड़ाने के लिए? तो सेंगनान कहती है, नहीं मुझे माफ कर दो, मैं जानती हूँ कि इस बार मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई, लेकिन मैं ये सब नहीं चाहती थी, मैं तो बस तुम्हें सबक सिखाना चाहती थी, लेकिन मेरी वजह से तुम्हारा सब कुछ बर्बाद हो गया, प्लीज मुझे उसके लिए माफ कर दो।
क्यों ना हम दोनों फिर से फ्रेश स्टार्ट करें, पुरानी सारी बातों को भुलाकर। साइवान कहती है, ठीक है, मैंने तुम्हें माफ किया। तो सेंगनान जैसे ये सुनती है तो बेचारी के तो होश ही उड़ जाते हैं और वो कहती है, क्या तुमने सच में मुझे माफ कर दिया? तो साइवान कहती है, हाँ मैंने तुम्हें माफ किया। तो सेंगनान को बिलीव नहीं होता कि साइवान ने उसे माफ कर दिया, क्योंकि साइवान ऐसी लड़की नहीं है जो किसी को भी इतनी आसानी से माफ कर दे, खासकर सेंगनान को जिसने उसकी शादी बर्बाद की है। तो सेंगनान कहती है, अगर तुमने मुझे माफ कर दिया तो फिर मैं चलती हूँ। तो साइवान कहती है, ठीक है। आगे सेंगनान वहाँ से चली जाती है। तो साइवान सेंगनान को देखकर कहती है, तुम्हें क्या लगता है कि मैं तुम्हें इतनी जल्दी माफ कर दूंगी? बिल्कुल नहीं, जिस तरह तुमने मेरी खुशियाँ छीनी है मैं भी तुम्हारी खुशियाँ छीनूंगी। बस तुम थोड़ा सा इंतजार करो, तब तुम्हें भी पता चलेगा कि दूसरों की खुशियों को छीन कर कैसा लगता है। दूसरी तरफ हाओ मेंग काम कर रहा होता है और वो सोच रहा होता है कि आखिरकार अब उसकी जिंदगी का क्या होगा, कि तभी उसे साइवान कॉल करती है। तो हाओ मेंग साइवान के कॉल को इग्नोर करता है, लेकिन बाद में उसका भी मन नहीं मानता और वो साइवान का कॉल उठा लेता है और कहता है, कैसी हो? तो साइवान कहती है, मेरी तबीयत खराब है। तो हाओ मेंग कहता है, तब तुम्हें डॉक्टर के पास जाना चाहिए ना, जाओ डॉक्टर को दिखाओ। तो साइवान कहती है, मैं अभी हॉस्पिटल में ही हूँ, गायनालॉजिस्ट के पास। तो हाओ मेंग जैसे ही गायनालॉजिस्ट का नाम सुनता है तो बेचारे के पैर तले जमीन ही खिसक जाती है और हाओ मेंग को लगने लगता है कि कहीं साइवान प्रेग्नेंट तो नहीं हो गई। तो हाओ मेंग दौड़कर हॉस्पिटल जाता है और साइवान को हर जगह ढूंढता है। इधर साइवान हाओ मेंग को आते हुए देख लेती है और उसे जैसे ही देखती है वो जाकर गायनालॉजिस्ट के क्लिनिक में बैठ जाती है। कि तभी हाओ मेंग साइवान को भी देख लेता है और पूछता है, डॉक्टर ने क्या बताया? तो साइवान कहती है, डॉक्टर ने बताया कि मैंने कुछ गलत खा लिया था जिस वजह से मेरी ऐसी हालत हो गई थी। तो हाओ मेंग कहता है, आखिरकार तुमने ऐसा क्या खा लिया जो तुम्हें इतनी उल्टियां आने लगी? तो साइवान कहती है, मैंने वो पिल्स खा ली थी, तुम्हारे साथ एक रात बिताने के बाद मैंने वो पिल्स खा ली थी, मुझे लगा कहीं मैं प्रेग्नेंट ना हो जाऊँ। तो हाओ मेंग जैसे ये सुनता है तो बेचारा शॉक्ड हो जाता है, लेकिन बेचारा खुश भी होता है कि साइवान प्रेग्नेंट नहीं है। आगे साइवान फिर से अपनी नौटंकी स्टार्ट करती है और हाओ मेंग को इमोशनली ब्लैकमेल करती है और बेचारा हाओ मेंग साइवान के चाल में फंस जाता है। तो साइवान हाओ मेंग को कहती है, मैं हमेशा अपने आप को अकेला महसूस करती हूँ, मेरे पास ऐसा कोई नहीं है जिससे मैं अपनी दिल की बात कह सकूँ। और ये कहकर साइवान वहाँ से जाने लगती है। तो हाओ मेंग को साइवान के लिए बहुत बुरा लगता है और वो कहता है, रुको। और हाओ मेंग साइवान को अपना कोट उड़ाता है और कहता है, चाहे कुछ भी हो जाए मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहूंगा और तुम्हारी रक्षा करूंगा। तो साइवान जैसे ये सुनती है तो वो हाओ मेंग की आंखों में खो जाती है और कहती है, तुमने आज भी वही बात कही जो तुमने नशे की हालत में कही थी कि चाहे कुछ भी हो जाए तुम हमेशा मेरे साथ रहोगे। कि तभी एक फ्लैशबैक दिखाया जाता है जहाँ पर हाओ मेंग साइवान के साथ मिलकर ड्रिंक कर रहा होता है और बेचारा इतना ड्रिंक करता है कि वहीं पर सो जाता है। पर साइवान को ज्यादा नशा नहीं चढ़ता क्योंकि वो ज्यादा ड्रिंक नहीं करती, खाली हाओ मेंग को ही ड्रिंक पिलाती है। आगे साइवान हाओ मेंग को संभालती है और उसे कहीं ले जा रही होती है कि तभी हाओ मेंग को रास्ते में वाटरफॉल दिख जाता है। तो हाओ मेंग साइवान को कहता है, मुझे पता है कि तुम्हें बहुत दर्द हो रहा है, तुम वो दर्द बर्दाश्त नहीं कर पा रही हो, लेकिन मेरे पास इसका एक सोल्यूशन है जिससे मैं तुम्हारी हेल्प कर सकता हूँ। और हाओ मेंग साइवान को लेकर पानी में गिर जाता है और कहता है, तुम इस बात का शौक मत मनाओ कि वो इंसान तुम्हारी लाइफ से चला गया तो कोई दूसरा इंसान तुम्हारी लाइफ में नहीं आएगा। भगवान ने जरूर तुम्हारे लिए कोई ऐसा बंदा बनाया होगा जो तुम्हारे लिए वो सब कुछ करेगा जो तुम चाहती हो। वो तुम्हें बहुत प्यार करेगा, तुम्हें समझेगा और तुम्हारी केयर करेगा। इसलिए अब तुम उस बंदे का इंतजार करो जो तुम्हें सारी खुशियाँ देगा, ना कि उस बंदे का जिसने तुम पर भरोसा नहीं किया और तुम्हारा दिल दुखाया। देखना तुम्हें एक दिन वो बंदा जरूर मिलेगा जिसे देखकर तुम्हारा दिल धड़केगा और तुम्हारा दिल कहेगा ये वही बंदा है जो तुम्हारे लिए बना है। तो साइवान हाओमेंग से पूछती है, क्या तुम्हारे पास भी कोई ऐसी लड़की है जिसे तुम प्यार करते हो और जिसे देखकर तुम्हारा दिल धड़कता है? तो हाओमेंग कहता है हाँ। वेल साइवान को क्या पता हाओमेंग का दिल उसी के लिए धड़कता है, पर हाओमेंग ने ये बात उसे कभी भी नहीं बताई। लेकिन साइवान को ये गलतफहमी हो जाती है कि हाओमेंग का दिल सेंगनान के लिए धड़कता है। आगे वो दोनों पानी में खूब मस्ती करते हैं। उसके बाद साइवान हाओमेंग को लेकर होटल जाती है तो होटल में एक भी कमरा खाली नहीं होता कि तभी उधर से एक कपल रूम चेकआउट करता है। तो साइवान उसी रूम को बुक कर देती है। तो मैनेजर कहता है लेकिन वो रूम अभी साफ नहीं है। तो साइवान कहती है कोई बात नहीं, और रूम की चाबी लेकर वहाँ से चली जाती है। आगे हाओमेंग बेड पर बेहोश हो जाता है तो साइवान उसके कपड़े उतारने की कोशिश करती है। तो हाओमेंग उसे रोकने की कोशिश करता है पर साइवान नहीं रुकती। लेकिन बाद में उसे खुद ही पछतावा होता है कि आखिरकार वो क्या कर रही है। तो साइवान रोते हुए कहती है मैं बदला लेने के लिए किस हद तक जा रही हूँ, मैं तो कभी ऐसी नहीं थी सेंगनान, तुम्हारी वजह से देखो मैं क्या क्या कर रही हूँ, और ये कहकर रोने लगती है। तो हाओमेंग साइवान को हक कर लेता है और कहता है रो मत, चाहे कुछ भी हो जाए मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहूंगा और तुम्हारी रक्षा करूंगा। तो साइवान ये सुनकर हाओमेंग की आंखों में ही देखती रह जाती है और यहीं पर एपिसोड थ्री खत्म होता है। हमें आखिरकार यहाँ पर ये पता चल जाता है कि हाओमेंग ने नहीं बल्कि साइवान ने हाओमेंग के साथ बदतमीजी करने की कोशिश की थी और उन दोनों ने सच में एक साथ एक रात बिताई थी या नहीं, ये अभी भी सस्पेंस है। अगर आपको ये video अच्छी लगी हो तो एक लाइक जरूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें।